को करूँ सप्रेम प्रणाम। अशुभ हरन मंगल करन, धनी श्री देवचंद्र जी नाम। श्री Prannath निज मूलपति, श्री महराज सुनाम। तेज कुंवर श्यामा युगल को पल पल करूँ प्रणाम। पिया जी को पल पल करूँ प्रणाम। प्रथम लागू दो चरण को, धनिये न छोड़ायो खिन। लाख तली लालेड़ियाँ मेरे जीव के ही जीवन। इन पाँव तले पड़ी रहूँ, धनी नजर खोलो बातून। पल ना वालूं निरखु नेत्रे, मेरे जीव के ही जीवन, मेरे जीव के ही जीवन। धाम धनी के अति लाडले सुंदर साथ, परम धाम की पांचवी गोल हवेली प्रथम भोम पर मूल मिलावे की। हमारे मूल तन राज्य के चरणों में विराजमान है। राज्य ने निद्रा का आवरण डाल रखा है। ऐसा आवरण कि Baithi Ang Lagae Ke ऐसी दई अंतराय, ना कछु नैनो देखत ना कछु आप ओल खाए। Baithi Ang Lagae Ke ऐसी दई उल्टाए, ना कछु दिल की कह सको ना पिया शब्द सुनाए।
परमधाम में राज्य के तन, स्वयं के तन, रूहों तुम मेरे नूर तन हो, उनको अपने हजूर में, अपने चरणों में बिठा रखा है, लेकिन निद्रा का ऐसा आवरण डाल दिया है कि पूर्ण विस्मृति हो गई है अपने मूल की। और उनका दिल राज्य के दिल में रहता है और राज्य ने खेल अपने दिल में लिया है। सुपन होत दिल भीतर, रूह कहूं ना निकसत, ए चौदे तबक जरा नहीं, ए तो दिल में बड़ा देखत। राज्य ने एक ख्याल दिखाया, एक तिलस्म दिखाया और उसे अपने दिल में लिया। और परातम के का दिल राज्य के दिल में, और वो दिल के नैन की नजर उस स्वप्नमयी खेल को देख रही है और उसमें परातम का प्रतिबिंबित स्वरूप उस खेल में विराजमान है, जो आत्मा है। बिंब यानी मूल परातम, अक्स प्रतिबिंब आत्मा। और जो स्वप्नमयी खेल राज्य ने अपने दिल में लिया है, तो परात्म के दिल के नैन की नजर देख रही है अपने उस प्रतिबिंबित स्वरूप को और उस स्वप्न मंडल को जो जागते में देखती थी, वैसा ही कुछ वो उस स्वप्न में देख रही है। और उस आत्मा के दिल के नैन की नजर उस मंडल में होने वाली लीलाओं को देख रही। अब राज्य का हुक्म यानी उनकी दिल की इच्छा जब प्रकट होती है तो वो हुक्म कहलाती है, यानी आदेश, कमांड, ऑर्डर। और ये जो कुछ भी होता है वो उनके विल से होता है, उनकी इच्छा से होता है।
तो जो कुछ भी हो रहा है वो राज्य के दिल की इच्छा है और वही प्रकट होकर हुक्म का स्वरूप, उस प्रतिबिंबित स्वरूप को परातम की नजर के साथ लेकर इस ब्रह्मांड में इन तनों पर आकर विराजमान हो जाती है, जिसके अंदर जीव भी विराजमान होता है। आप सभी सुंदर साथ इस बात को अच्छी तरह से जानते हैं कि परात्म के दिल में राज्य का जुगल स्वरूप राज्य श्यामा जी हमेशा अंकित रहता है, परमधाम अंकित रहता है, बारह हजार रूहें अंकित रहती हैं और परमधाम के पच्चीस पक्ष अंकित रहते हैं। और इसीलिए परातम का दिल भी अर्श है, क्योंकि अर्श का मूल मायने होता है सिंहासन, जिस पर राज्य की बैठकी होती है। और परम धाम का हर पक्ष राज्य का ही नूर तन है। सभी आत्माएं हैं, या पहाड़ या तिनका, सब चीज बिद आतम, सब देत देखाई जाहिर, ज्यों देखिए माहे चसम। जिमी जात भी रूह की, रूह जात आसमान, जल तेज वायु सब रूह को, रूह जात अर्श सुभान। पशु पंखी या दरखत, रूह जिनस हैं सब, हक अर्श वाहिदत में, दूजा मिले न कछुए कब। जो कछु चीज अर्श में, सो सब वाहिदत माहे, जरा एक बिना वाहिदत, सो तो कछुए नाहे। प्यारे सुंदर साथ जी, जरा ध्यान दीजिएगा कि ये वाहिदत का स्वरूप है क्या। वाहिदत का अर्थ होता है एक दिली, एक दिली माने राज्य का दिल, और वही दिल राज्य के हर नूरी तन के अंदर विराजमान होता है। और दिल ही रूह है, और वही रूह राज्य का दिल सब में विराजमान है।
तो सभी आकार का दिल को रूह कहते हैं। ब्रह्म सृष्टियाँ भी रूहें हैं तो पुखराज पहाड़ भी रूह है, माणिक पहाड़ भी रूह है, पशु पंखी दरखत जिमी आसमान जल तेज वाय सब रूह है। बड़े से बड़ा या छोटे से छोटा, सब कुछ रूह है। और यही है राज्य के दिल का हकीकत स्वरूप। दिल है मारिफत स्वरूप, और जो प्रकट हो जाता है तो वो हकीकत स्वरूप। मार्फत यानी अद्वैत एक, और स्वलीला अद्वैत यानी हकीकत। और ये सारी लीला राज्य के ही नूर तनों से है, और जैसा राज्य के दिल में इच्छा होती है वैसी ही लीला परम धाम के हर आकार करते हैं। और हर कोई राज्य का आशिक है, हर आकार। जैसे जब हम तीजी भोम से सुखपाल में बैठकर पाटघाट जाते हैं तो नीचे पशु पक्षियों का सवारी चलती है, सामने बंदर नगाड़े बजाते चलता है और सब उसके धुन पर आगे बढ़ते जाते हैं। तो बंदर आशिक हो जाता है और सब माशूक हो जाते हैं। रंगमहल के चौथी भोम के चौथी चौरस हवेली में जो नृत्य की हवेली है, नौरंग बाई जब अपने पूर्ण जुत्थ के साथ 300 सखियों के साथ नृत्य करती हैं, कोई आलापता है, कोई स्वर में संगीत गाता है, तो सब आशिक होते हैं और बाकी सारे के सारे आकार माशूक होते हैं। और ये ऐसा होता किस लिए है? श्री महामत कहे ए मोमिनो, इश्क लीजे हक, असल अर्श के बीच में हक का नाम आशिक। मूल में अद्वैत में राज्य ही स्वलीला अद्वैत के हर आकार के आशिक हैं, लेकिन क्योंकि उनका ही दिल सब आकारों के अंदर विराजमान होता है तो सभी को यही महसूस होता है कि वो आशिक हैं और राज्य माशूक हैं।
मोमिन दुनी का बेवरा, प्रकरण तेईस, श्री सिंगार ग्रंथ। अरवा आसिक जो अर्स की, ताके हृदय हक सूरत, निमक न न्यारी हो सके महबूब की मूरत। परम धाम की जितने मूल तन है, उनका दिल राज्य का आशिक होता है और वही दिल उनके प्रतिबिंबित स्वरूप आत्माओं के अंदर रहता है, तो आत्माओं के अंदर भी श्री जुगल स्वरूप विराजमान रहते हैं। तो परम धाम की जितनी भी आत्माएं इस खेल में हुक्म का तन लेकर उतरी हैं, उनके दिल में जुगल स्वरूप विराजमान होते हैं। अब सुंदर साथ आपको ये विचारना होगा कि आपने ब्रह्म सृष्टि का नाम धरा है, दावा धरा है, हुज्जत ली है, भेख धारण किया है। हुक्म राज्य का इस तन में आत्मस्वरूप को परातम की नजर को लेकर, उसके प्रतिबिंबित तन को लेकर विराजमान होता है और उस दिल के अंदर हक की सूरत होती है। दिल मोमिन अर्श तन बीच में, उन दिल बीच ए दिल, कहने को ए दिल है, है अरसे दिल असल। परातम के दिल में और आत्म के दिल में जरा भी अंतर नहीं होता। परातम के दिल में जुगल स्वरूप बैठे हैं, इसलिए परातम का दिल अर्श है। आत्म का दिल भी मूल से ही जुगल स्वरूप का छवि अपने दिल में बसाए रहती है, तो वो उसका दिल भी अर्श है। लेकिन इस ब्रह्मांड में आने के बाद जब इल्म की लहरें आने लगती हैं तो उनका दिल तब अर्श होता है, क्योंकि यहां पर आकर माया का एक पर्दा पड़ा रहता है और वो सिर्फ जीव के द्वारा होने वाली लीलाओं को देखती रहती है। लेकिन इल्म आ जाने के बाद अब अपने मूल को देखने लगती है।
और जब मूल दिखने लगता है तो उसको अपना ही दिल खिलवत नजर आता है। परमधाम खिलवत है। खिलवत के माने ही होता है एकांत। एकांत माने जहां दूसरा नहीं होता। तो परम धाम में राज्य के सिवा कोई और नहीं है, इसलिए वो अनंत परम धाम खिलवत का स्वरूप है और वो सब राज्य के दिल में विराजता है, इसलिए राज्य का दिल खिलवत है। श्यामा जी का दिल खिलवत है। परम धाम संपूर्ण रूप से खिलवत है। और जब ये हक हादी अर्स मोमिन सो तो पहले हक दिल माहे, और वही दिल रूहों के दिल में होता है, इसलिए वहां राज्य भी होते हैं, श्यामा जी भी होती हैं, परम धाम भी होता है और बारह हजार ब्रह्म सृष्टियां भी होती हैं, पशु पंखी दरखत जमी आसमान जल तेज वायु, संपूर्ण फिजा जो इश्क और नूर का स्वरूप है, सभी आत्माओं के दिल में होता है। अरवा आसिक जो अर्श की, परम धाम की आत्माओं की बात हो रही है, और उनके दिल में क्या होता है? हक सूरत, जुगल स्वरूप के नक्श से शिक तक का अंग अंग अपने वस्त्र और आभूषण के साथ संपूर्ण सौंदर्य को धारण किए हुए विराजमान होता है। तभी उनके अंदर प्रेम, आनंद, सौंदर्य, आभा, कांति, चमक, छटा, उमंग, उत्साह, उल्लास, ऊर्जा, प्रफुल्लता, शीतलता, चैतन्यता, कोमलता, संगीत, माधुर्यता, ज्योति आदि आदि प्रेम के अंग आत्माओं के दिल में बसते हैं। अरवा आसिक जो अर्श की, ताके हृदय हक सूरत, निमक न न्यारी हो सके महबूब की मूरत। दूसरे चरण में हक सूरत कहा है।
चौथे चरण में महबूब की मूरत, तो हक सूरत उनका अद्वैत स्वरूप, मार्फत स्वरूप है, और महबूब की मूरत उनका स्वलीला अद्वैत हकीकत स्वरूप है। हकीकत और मार्फत पूर्ण रूप से प्रकाशवान हो जाता है आत्माओं के दिल में, और न पावे पैठने इत बका बीच खिलवत। वस्तुतः और तो कोई है ही नहीं। तो परम धाम में सिर्फ परातम ही है, रूहें ही हैं, कोई दूसरा आ सकता नहीं, क्योंकि दूसरा कोई होता नहीं। और न पावे पैठने इत बका बीच खिलवत। बका का अर्थ है अखंड, अविनाशी, और परम धाम स्वयं ही खिलवत का स्वरूप है, इसलिए रूहों का दिल भी खिलवत है। और वो रूहें जो इस तन के अंदर आके बैठी हैं, वो तन आत्मा का दिल खिलवत होने से जीव भी बैठा बैठा वाणी के प्रकाश में अपने दिल को खिलवत का स्वरूप पाता है, क्योंकि उसके दिल के अंदर भी जुगल स्वरूप विराजमान होते हैं। बका अर्स अजीम में कौन आवे बिना निस्बत। मेरे प्यारे सुंदर साथ, हम लोग निस्बत की बातें करते हैं। एक निस्बत तन से होता है और एक निस्बत दिल से होता है। इस ब्रह्मांड में दुनी के लोग निस्बत को क्या समझते हैं? एक युवक होता है, एक युवती होती है, यहां पर एक पंडित जी आते हैं, कुछ सात फेरे लगा देते हैं और उनका संबंध पति पत्नी का हो जाता है।
इस संबंध को वो निस्बत समझते हैं जो अधिक से अधिक तन की निस्बत कहला सकती है। लेकिन दोनों के दिल जुदा जुदा होते हैं। लेकिन परम धाम में एक तनी है और एक दिली है। एक तनी इस प्रकार से है क्योंकि सभी रू, रूहें राज्य के नूर तन हैं, इसलिए एक ही तन है, नूरी तन परमधाम के अंदर। और सबके अंदर राज्य का दिल विराजमान होने से सबके दिल भी एक होते हैं। तो तन के द्वारा होने वाली लीला को निस्बत और दिल के द्वारा दिल का संबंध राज्य के दिल से, वो असल निस्बत है। दोनों ही निस्बत, लेकिन ये मात्र समझने के लिए कहा जा रहा है कि स्वलीला अद्वैत में कैसी लीला होती है, तनों के द्वारा होती है, और वो तनों के द्वारा होने वाली लीलाएं निस्बत है। लेकिन क्योंकि सबका दिल राज्य का दिल एक ही होता है, इसलिए राज्य के दिल के साथ सबके दिल जुड़े होते हैं और वो है असल निस्बत। पूरी मेहर जित हक की, तित और कहा चाहियत, हक मेहर तित होत है जित असल है निस्बत। जब दिल एक हो जाते हैं और तन भी एक होते हैं, तब वो प्रेम की अथाह लहरों में अरस परस हो जाते हैं। तो ऐसे परम धाम के अंदर जहां तन की निस्बत और दिल की निस्बत दोनों ही एक समान में, एक समान इश्क का रस पीते हैं, वो है हमारा परम धाम। और तो कोई है नहीं बिना एक हक जात। मेरे प्यारे सुंदर साथ जी, जरा विचारिए, हक जात किसे कहते हैं? हक की जात यही है अर्श की पातशाही कि परम धाम में कोई भी जर्रा से लेकर पहाड़ तक जितने भी चेतन आकार हैं वो सब राज्य के नूरी तन हैं, इसलिए सब हक की जात है। परम धाम में मात्र बारह हजार ब्रह्म सृष्टियों को या अनंत रूहों को जो मूल मिलावे में विराजमान है, मात्र उनको ही हक जात न समझिए। पुखराज पहाड़ भी हक जात है तो माणिक पहाड़ भी हक जात है। कुंज निकुंज हक जात है तो चांदनी चौक की रेती भी हक जात है। पश्चिम की चौगान हक जात है तो लाल चबूतरा बड़ो बन मधुबन महाबन भी हक जात है। हर चीज चेतन है, राज्य का दिल है उसमें, इसलिए सभी रूहें हैं। और तो कोई है नहीं बिना एक हक जात। परम धाम में दूसरा कोई भी नहीं है, सब हक के ही तन है, हक का ही दिल रखते हैं। जात माहे हक वाहिदत, और ऐसे परम धाम के अंदर हक की वाहिदत है, यानी हक का दिल है। और दिल के अंदर जो अनंत न्यामतें हैं वो सबके अंदर विराजमान तो हैं, लेकिन परम धाम में हमें इस बात का पता नहीं। इसलिए राज्जी श्री इंद्रावती जी के दिल में विराजमान होकर, उनके दिल को धाम बनाकर, अपनी अंगनाओं को सुख पहुंचाने के वास्ते इल्म की लहरें बहा रहे हैं। एक उदाहरण देता हूं सुंदर साथ, जरा प्यार से दिल लगाकर सुनिएगा। एक महासागर होता है, इंग्लिश में उसे ओशन कहते हैं, जैसे पैसिफिक ओशन, अटलांटिक ओशन, बहुत विशाल। इस ब्रह्मांड में तो जैसे मानो वो अनंत है, उसकी गहराई असीम है, अथाह है। उसके अंदर तरह तरह के जीव जंतु होते हैं जो जल के अंदर क्रीड़ा करते रहते हैं हर घड़ी हर पल। और जीवित किससे रहते हैं? उस जल से जो ऑक्सीजन प्राप्त करते हैं, उससे वो जीव जंतु जीवित रहते हैं और जल से ही उनको आहार मिलता है। लेकिन उस सागर में रहते हुए भी ये नहीं जानते कि जल है क्या। जल के बारे में उन्हें कुछ पता नहीं होता है, बस उससे अपनी श्वास भी पाते हैं, आहार भी पाते हैं, लेकिन जल का पता नहीं। मानो अगर एक मछली को बाहर निकाल दो और ये भी मान लीजिए कि उनको कोई बुद्धि दे दी गई और कोई उनको आकर बताए कि ये जल जो है, ये उसका ये ये गुण है, इसके अंदर ऑक्सीजन है और यही ऑक्सीजन तुम्हारे प्राण बनते हैं। जल के अंदर जो खनिज पदार्थ होते हैं, मिनरल्स होते हैं, विटामिन्स होते हैं, वो उन मछलियों के, उन जीव जंतुओं के आहार होते हैं। उसके बाद जब वो जल में जाती है, तब वो इतना प्रसन्न मुद्रा में उस जल के अंदर क्रीड़ा करते हैं, जब वो जानते हैं कि इस जल की शीतलता और सुगंध ही उनका आहार है, उनकी श्वास नली है। इसी प्रकार से परम धाम के अंदर जिमी से आसमान तक दसों दिशा में राज्य का दिल का प्रकट रूप नूर विराजमान होता है। नूर ही नूर, और नूर राज्य का दिल ही होता है और उसी के अंदर इश्क विराजमान होता है। तो उस नूर के अंदर इश्क, जिसको नूरमयी इश्क भी कह सकते हैं। और जितनी आत्माएं हैं उनका खुराक ये इश्क है, उनके प्राण ये इश्क है। वो इस नूर से, इस इश्क को के पालेल हैं। इश्क ही उनको पालता है, लेकिन उस नूर में रहकर उन्हें ये पता नहीं होता कि नूर है क्या, इश्क है क्या। अब तो ये आवश्यक हो जाता है कि उनको नूर और इश्क बताने के वास्ते धाम के धनी कहते हैं, एक अर्श की पातशाही और वाहिदत का इश्क सो देख लावने रूहों को पहले दिल में लिया हक।
क्योंकि जो बात राज्य को करनी है पहले दिल में लेते हैं। जो बात करनी है हकें, पहले लेवे माहे दिल, पीछे सब में पसरे जो वाहिदत में असल। जो परम धाम के अंदर जितने आकार हैं, उनके अंदर वो बात तब आती है जब राज्य पहले दिल में लेते हैं। और राज्य ने दिल में क्या लिया कि अर्श की पातशाही और वाहिदत का इश्क बताना इनको ज़रूरी है। हैं तो ये मेरे ही आकार, मेरे ही तन, मेरा ही दिल रखते हैं। मैं ही ब्रह्म सृष्टि हूँ और ब्रह्म सृष्टि ही मैं हूँ। हम में, मुझमें और इनमें कोई अंतर नहीं। लेकिन क्योंकि ये स्वलीला अद्वैत है, इनको बताना आवश्यक है कि अर्श की पातशाही क्या है। अर्श की पातशाही होता है कि अर्श के अंदर जर्रे जर्रे में गली गली कूचा कूचा, पहाड़ तिनका, सबके अंदर राज्य ही विराजमान है। यही है अर्श की पातशाही। और स्वलीला के अद्वैत के आकारों को यह पता नहीं कि उनका स्वरूप वस्तुतः राज्य का ही स्वरूप है और उनके अंदर राज्य का ही दिल होने से राज्य का ही इश्क उनके अंदर विराजमान है। इसीलिए वाहिदत का इश्क, राज्य के दिल का इश्क जो उनके अंदर भी विराजमान है, लेकिन उन्हें ये पता नहीं कि जो इश्क रब्द हम कर बैठे प्रेम की अतिरेक अवस्था में, हम कुर्बान हो रहे थे धाम धनी को अपना प्रेम लुटाने में, अपना सर्वस्व लुटाने में, हमें धनी के प्रेम का पता नहीं था। तुम बड़ा इश्क कया अपना, मेरा ना आया नजर। खेल किया तिन वास्ते, अब देखो सहूर कर। जब प्रीतम और प्रेयसी दोनों एक दूसरे को अपना सर्वस्व न्यौछावर करते हैं, दोनों की छवि एक दूसरे के दिल में अंकित रहती है, तो क्या होता है?
प्रेम की अतिरेक अवस्था। पराकाष्ठा कहना उचित शब्द नहीं है, क्योंकि परा पराकाष्ठा कहने पे वो सीमाबद्ध हो जाता है, वो अतिरेक अवस्था है। जब अंगना अपना प्रेम अपने धनी पे लुटा रही होती है तो उसको धनी का प्रेम नजर नहीं आता, मात्र अपना ही नजर आता है कि मैं तो दे रही, मैं ही आशिक हूं। और इस कारण से इश्क रब्त होता है, क्योंकि प्रीतम का प्रेम उसको नजर नहीं आता उस अवस्था में, उसको मात्र अपना प्रेम ही नजर आता है। और ये प्रेम की अवस्था परम धाम में शाश्वत रूप में अनादि रूप से विराजमान रहती है। हर घड़ी हर पल अंगनाएं अपना प्रेम, अपना दिल, अपना सर्वस्व धाम धनी के चरणों में लुटाती रहती हैं। उन्हें पता नहीं होता कि ये तो धाम धनी का ही प्रेम है जो मेरे अंदर बैठकर लहरें उछाल रहा है। ऐसा, ऐसी स्थिति परम धाम के अंदर रहती है, तभी वो इश्क रब्त होता है। परम धाम में कोई गलत बात नहीं होती, कोई झूठी बात नहीं होती, हर बात सत्य है, क्योंकि इश्क जो राज्य के दिल में है वही ब्रह्म सृष्टियों के दिल में है। तो इश्क ही कह रहा है कि मैं बड़ा हूं जब राज्य कहते हैं, और जब रूहें कहती हैं तो भी इश्क ही कह रहा है, और इश्क तो बड़ा है ही, चाहे वो राज्य के दिल से कहे, चाहे वो रूहों के दिल से कहे। अब सुंदर साथ उस परम धाम की प्रेम की अतिरेक अवस्था को निहारें कि वो कैसा इश्क है जो बह रहा है, और मैं उस इश्क की लहरों में डूबती उतराती ऐसा महसूस करती हूं कि मैं अपने दिल का प्रेम अपने प्रीतम धाम धनी पर लुटा रही हूं, अपना सर्वस्व न्योछावर कर रही हूं।
बस इतना जानकारी तभी हो पाती है, जैसे मैंने अभी उदाहरण दिया कि जल में रहते हुए जल का गुण क्या है नहीं पता, तो परम धाम में रहते हुए नूर और इश्क क्या है नहीं पता। न हमें राज्य के दिल के प्रेम का गुण यानी जलाली, जो अति सौंदर्यवान है, जमाली, उसका पता नहीं, और जो उनका सत्ता स्वरूप जलाली है वो तो बिल्कुल ही नहीं पता। जमाली में रहते हुए हमें नहीं पता कि जमाली क्या है, और उनके राज्य के स्वरूप के अंदर उनका जलाल अंश भी है, यानी सत्ता का अंश, जिसका गुण उत्कर्ष और इनाम और सजा। ये तो मात्र इस काल माया के ब्रह्मांड में ही होता है, जो अक्षर ब्रह्म के मन का स्वाप्निक स्वरूप है। हमें ये भी नहीं पता, ये भी राज्य की साहिबी, परम धाम भी राज्य की साहिबी। हमें किसी साहिबी का पता नहीं, हमें कुछ पता नहीं। तो राज्य को हमें परम धाम से बाहर निकालना होगा, और जो कभी हो सकता नहीं। कोई बात खुदा से न हो वहीं, ऐसा जिन कहियो कोई, पर एक बात ऐसी बका मिने जो हक से भी ना होए। जुदा नहीं कर सकते, क्योंकि रूहें राज्य का तन है। तन तन से कैसे जुदा हो सकता है? दिल दिल से कैसे जुदा हो सकता है? तो ये राज्य कर सकते ही नहीं। वो रात को दिन कर सकते हैं, दिन को रात कर सकते हैं, नश्वर ब्रह्मांड को अखंड कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। ऐसा कुछ भी नहीं जो वो नहीं कर सकते, लेकिन अपनी रूहों को अपने से जुदा नहीं कर सकते। तो परम धाम में रखते हुए किस प्रकार से उन्होंने ऐसी कारीगरी की, ऐसी हिकमत, ऐसा करिश्मा किया कि एक ख्याल दिखाया, एक तिलस्म दिखाया।
लहरी सुख सागर की लेसी रूहें अर्स, या के स्वरूप या को देखसी, जो है अरस परस। परातम और उसका प्रतिबिंब आत्मा, जिसको हुक्म लेकर, परातम के दिल के नैन की नजर को लेकर इस ब्रह्मांड में इन तनों पर विराजमान है। सुंदर साथ, इस तन की महिमा देखें कि ये नश्वर होते हुए भी, नापाकी होते हुए भी, राज्य का करिश्मा देखो कि ये तन रहते रहते आत्मा अपने मूल को देख सकती है, प्रतिबिंब अपने बिंब को देख सकता है। आपको तो मालूम है कि बिंब तो प्रतिबिंब को देखता है, प्रतिबिंब बिंब को नहीं देख सकता। आपके समक्ष एक दर्पण रख दिया जाए, मान लीजिए आपका नाम सुरेश है, तो उस प्रतिबिंब का भी नाम सुरेश है। तो परात्म का नाम अगर ब्रह्म सृष्टि है तो आत्मा का भी नाम ब्रह्म सृष्टि है। लेकिन दर्पण में मूल सुरेश तो अपने प्रतिबिंब को देखता है, लेकिन उसका प्रतिबिंबित नाम सुरेश मूल को नहीं देखता। लेकिन फिर राज्य की कारीगरी देखो, उनका प्यार देखो, अपनी रूहों के प्रति उमड़ता हुआ लाड़ देखो। इन उजाले जहर उतरसी, तब बढ़ते बल नहीं बेर जी। पर आत्म को आत्म देखसी, तब उतर जासी सब फेर जी। ऐसा इल्म राज्य के दिल से निकलता हुआ तारतम, और तारतम का तारतम, एक विशाल वो अंकुर एक विशाल वृक्ष का रूप धारण कर लेती है। उसके पात पात में नूर, नूर ही नूर भरा होता है। उसको देखने से हमें नूर का अनुभव होता है। हर पात में हमें राज्य का दिल दिखता है। इस चौदह लोक के ब्रह्मांड में अब मुझे राज्य का चारों तरफ हुक्म दिखता है, उनका दिल दिखता है, दिल का नूर दिखता है और उनका इश्क दिखता है। और अब मेरा दिल उन सबको अपने अंदर धारण करके खिलवत का स्वरूप बन जाता है।
जरा सुंदर साथ देखो कि इन उजाले जहर उतरसी, तारतम के इस नूरमयी उजाले से, नूर तारतम, इसके नूरमयी उजाले से माया का जहर जो आज तक बड़े बड़े ऋषि मुनि काल कालांतर से, युग युगांतर से, जन्म जन्मांतर से पर ब्रह्म की खोज करते रहे, लेकिन जब तक ये तारतम का उजाला नहीं उतरा तब तक माया का ये जहर उतरा नहीं। इन उजाले जहर उतरसी, तब बढ़ते बल नहीं बेर जी। तब आत्म के अंदर वो तारतम का बल आ जाता है। तारतम का बल कोई न जाने, एक जाने मूल स्वरूप। मूल स्वरूप के चित्त की बातें तारतम में कई रूप, कई रूप यानी परम धाम नूर जमाल के अंदर विराजमान अनंत संपदाएं, अनंत निधियां सब दिखने लगती हैं। और उसका बल लेकर अब मैं धाम धनी के चरणों को पाने के लिए हमारा मार्ग प्रशस्त हो जाता है। और ये धाम धनी की अपार मेहर है, कृपा है अपनी प्यारी अंगनाओं के लिए। अब सुंदर साथ आप देखें कि पर आत्म को आत्म देखसी, पर आत्म बिंब है, आत्म प्रतिबिंब है, लेकिन पर आत्म को आत्म देखसी यानी ये प्रतिबिंब अब अपने मूल को देखने के काबिल हो जाती है। तब उतर जासी सब फेर जी। ये माया का जो फेरा आया, माया ने हमें अपने मूल को विस्मृत करा दिया था और अब मैंने अपने दिल में ही अर्श भी देख लिया, खिलवत भी देख लिया, जुगल स्वरूप भी देख लिया और बारह हजार ब्रह्म सृष्टियों को भी देख लिया और परम धाम के हर पक्ष को देख लिया, पशु पंखी दरख्त को भी देख लिया। ये वही खिलवत की लीला है जो पांचवी भौम की रंग परवाली के अंदर लीला होती है। जब सभी सखियां जुगल स्वरूप को शयन कराकर अपने अपने मंदिरों पधारती हैं तो धाम के धनी वहां विराजमान होते हैं। अब क्यों रे कहूं प्रेम इत को, सुख चाहिए चित्त को, सुख लेवे सारी रात, तीसरी भोम उठावे प्रात। पंद्रह घंटा की लीला के बाद नौ घंटे की लीला धाम के धनी के साथ, मैं अंगना मैं आत्मा, वो लाड़ लड़ाती हूं, सुख लेवे सारी रात। अब वो रात्रि में सुख कैसा होता है? आप सुंदर साथ, आप प्रबुद्ध हो, ज्ञानी हो, मैं अदना आपके चरणों में, आपके चरण तली को छूते हुए कुछ कहने का दुस्साहस तो नहीं कह सकता, धाम धनी की प्रेरणा से कहता हूं कि परिक्रमा ग्रंथ के अंदर सुबह छह बजे से लेके रात्रि के नौ बजे तक की हर लीला का कितना विस्तार पूर्वक वर्णन है, लेकिन वो नौ घंटे की लीला को सिर्फ इतना कह दिया, सुख लेवें सारी रात, तीसरी भोम उठावें प्रात। बस एक चरण में कह दिया, सुख लेवें सारी रात। अब जब हमारा, हमारी आत्म परात्म के साथ अरस परस होती है, इस स्वाद आत्म तो आ वहीं जो पलक न दीजे भंग, अरस परस एक हो वहीं पर आत्म आत्म संग। जब आत्मा अपने मूल तन का सिंगार सजकर अपने चितवन से पांचवी भौम की रंग परवाली मंदिर में, अपने मंदिर में धाम धनी को विराजमान पाती है, तो मैं ये देखती हूं कि वो अनंत परम धाम मेरे मंदिर के अंदर ही है और हर पक्ष के साथ मैं पिया के साथ उनके गलबैयां डाले हुए, उनसे भेंटती हुई उनके दिल का रस पीती हूं।
हिंडोलों पर मैं सेजिया का सुख लेती हूँ, उनसे मीठी मीठी बातों करने का सुख लेती हूँ, उनकी मीठी मीठी बातें सुनने का सुख लेती हूँ और मैं ही नौरंगबाई हो जाती हूँ और नृत्य करती हूँ, घुंघरी बजाती हूँ, मैं ही अलापती हूँ, मैं ही स्वर लेती हूँ, मैं ही मुरली बजाती हूँ, मैं ही मृदंग बजाती हूँ और अपने पिया को रिझाती हूँ। मैं ही लाड़बाई होकर विध विध के व्यंजन बनाती हूँ और पिया को अरोगावती हूँ। मैं ही सेजिया बिछाती हूँ, मैं ही उनके चरण सहलाती हूँ, मैं ही उनके चरण दबाती हूँ। धाम धनी अपने नैनों से इश्क का रस मेरे नैनों नैन रूपी प्याले में साकी बनकर पिलाते जाते हैं और वो मेरे दिल के अंदर प्रवेश करता जाता है। सुंदर साथ चितवन के बिना ये प्रेम का रस मेरे दिल में आ सकता नहीं। और प्रेम का रस आता है वाणी के द्वारा। जब प्रीतम से कोई प्रेयसी बिछड़ जाती तो साक्षात तो वो नजर नहीं आएंगे, लेकिन उनके मीठे बोलों में वो मुझे नजर आते हैं। प्रेयसी अपने प्रीतम को उनके मीठे बोलों में याद करती है, दूर नजीक सब याद में। और जब मैं धाम धनी को याद करती हूं तो धाम धनी कितने प्यार से फरमाते हैं, जब याद तुम्हें मैं आऊंगा तब ही बैठोगे जाग, गए आए कहूं नहीं, सब रूहें Baithi Ang लाग। मेरे प्यारे सुंदर साथ, आज ये बात तो निश्चित है कि वाणी मंथन और उस ज्ञान से प्रेम रूपी चितवन का कोई विकल्प नहीं है। आज अब ये आत्मा की पुकार है जो वस्तुतः हमारे प्रीतम की पुकार है, मेरे दिल में बैठकर, मेरी आत्मा के दिल में बैठकर कि अपनी उस लीला को देखो। यही है अपनी जागनी जो याद आवे निज सुख, इश्क याही सो आइए, यहीं से होइए सन्मुख। वो निज सुख जो मैं परमधाम के 25 पक्षों में तो लेती थी, लेकिन वो 9 घंटे 3 प्रहर धामधनी के साथ वो 15 घंटे की लीलाओं को मैं दोहराती थी। अब मुझे वो याद क्यों नहीं आ रहा है? इल्म आ जाने के बाद भी वो याद क्यों नहीं आता? मोमिन उतरे अर्श से, इनो दिल में हक सूरत। अभी तक जो मैं आपके चरणों में गुजारिश कर रहा था, अब वही राजी के मुखारबिंद से उतरी हुई चौपाई कहती है, मोमिन उतरे अर्श से, इनो दिल में हक सूरत, तो अर्श कहा दिल मोमिन, खोली हक हकीकत मार्फत। मार्फत वो परम सत्य जो राज्य का दिल है, जहां अनंत नूर, नीर, क्षीर, घृत, मधु, दधि, रस, सर्वरस सब कुछ विराजमान है। वो मार्फत। और वो जब प्रकट होता है स्वलीला अद्वैत के रूप में, तो वही हकीकत कहलाता है। और इसको खोलने का अधिकार मात्र ब्रह्म सृष्टियों के लिए। यही है हकीकत के भेद खोलना, मारिफत के भेद खोलना, अर्श की पातशाही बताना, वाहिदत का इश्क बताना, अपनी साहिबी बताना। और ये मात्र ब्रह्म सृष्टियों का अधिकार है। और जित आया हक इलम, अब राज्य का इल्म जिस ब्रह्म सृष्टि के दिल में आ गया तो कहते हैं, और जित आया हक इलम, अर्स दिल कहया सोए। आत्मा का दिल तो मूल से ही अर्श होता है, लेकिन पता नहीं होता। पता तब होता है जब राज्य का इल्म आता है, और इल्म आते ही मोमिनों का दिल अर्श हो जाता है। हक बैठे इन इलम में तो दिल अर्श हुआ मोमिन। हक इलम से होत है अर्श बका दीदार, पट खोलत सब वार के और नूर के पार। हक इलम से होता है अर्श बका दीदार, यानी पहले हक इलम, फिर प्रेममयी चितवन, और फिर चितवन से धामधनी का साक्षात्कार। और मेरा दिल तो खिलवत हो जाता है जब इल्म से जुगल स्वरूप को मैं अपने दिल में रख लेती हूं। रहता तो है वो पर्दा बस हटना था इन उजाले जहर उतरसी। तो सुंदर साथ, और जित आया हक इलम अर्स दिल कहया सोए, हक ना आवे इश्क बिना और हक बिना इश्क ना होए। तो पहले अब आंकड़ी देखिए, अगर इश्क नहीं तो हक नहीं, और हक बिना इश्क के आएंगे नहीं। अब सोचो कि अगर हमारे दिल में प्रेम नहीं है तो राज्य आएंगे नहीं, और हक वहीं रहते हैं जहां इश्क होता है। तो कितना कठिन है और कितना आसान भी है। अगर हम सपने की बुद्धि से विचारेंगे तो बहुत कठिन, और जागृत बुद्धि से विचारेंगे तो बहुत आसान। सुंदर साथ, उस चौपाई को अपने दिल में लीजिए। जागृत बुद्धि दे इनों को, ब्रह्म सृष्टियों को, जागृत बुद्धि दे इनों को, जिनसे देखी लहरें बका हक। अखंड परम धाम में विराजमान राज्य के दिल से निकलने वाली संपदाओं की लहरों को देखने का के पात्र आप तभी होते हो जब आपके अंदर सपने की बुद्धि दरकिनार हो जाती है और वहां जागृत बुद्धि आ जाती है। जब्राइल और असराफील। जब्राइल आपके दिलों को, हमारे सबके दिलों को, ब्रह्म सृष्टियों के दिलों को पाक साफ रखता है, कुमत बैठने नहीं देता, दिल को रोशन रखता है, हमारी वकीली करता है, माया के हर कष्टों को हटा देता है, क्योंकि मुझे तो राज्य को पाना है ना। और हमारी निगहबानी करता है 24 घंटे, हर घड़ी हर पल हमारी प्रदक्षिणा करता है। ये राज्य की वाणी कहती है। तो कुमत आने का प्रश्न ही नहीं उठता। उसके बाद असराफील बुद्ध जी जागृत बुद्धि जब हमें देते हैं तो जागृत बुद्धि दे इनों को जिनसे देखी लहरें बकाहक, शराब तहूरा उतरी इनों पर। तहूरा माने पवित्र, जो राज्य के दिल से न्यामतें उतरती हैं उसकी पवित्रता का तो क्या बखान करें। और शराब माने इश्क रूपी प्याला के अंदर इश्क भरा है और उसके अंदर सभी रस अरस परस है। शराब तहूरा उतरी इनों पर पिलाया हादी हक इश्क। हादी ने, श्यामा जी ने, श्री इंद्रावती जी के धाम दिल में विराजमान होकर रब का रस पिलाया, तो वो इश्क का रस पिलाया। तो उस जागृत बुद्धि से जब विचारेंगे तो अपना दिल जब खिलवत नजर आने लगेगा, जब राज्य श्यामा जी, परमधाम और सारी ब्रह्म सृष्टियां मेरे दिल में होंगी तो यही खिलवत होगी और इसी दिल में वाहिदत होगी। इनों को इन जिमी में करो वाहिदत माफक। राजी खुद फरमाते हैं कि इस जिमी में इनके दिलों को वाहिदत की पहचान देकर इनके मूल जो वाहिदत है, जहां पे हक हादी अर्स मोमिन विराजते हैं, तो वो खिलवत होता है और वहाँ प्रेम ही प्रेम होता है। तो अर्श हुआ तो प्रेम आया। तो कहते हैं हक ना आवे इश्क बिना। तो जहाँ इश्क आएगा वहाँ राजी होंगे और तभी मोमिन का दिल अर्श होगा और हक बिना इश्क ना होए। और जब तक राजी का स्वरूप हमारे दिल में नहीं आता, इल्म से पहले और फिर चितवन से प्रेम करते हुए, प्रेममयी चितवन से जब राजी आ जाते हैं तो इश्क ही इश्क हमारे दिल में बस जाता है। प्यारे सुंदर साथ जी, आपके चरणों में बस मात्र एक मात्र यही गुजारिश है, यही प्रार्थना है कि आओ हम सब मिलकर अपने दिलों को एक कर लें। माया के विकार हमारे अंदर प्रवेश न करने पाए, ये जबराइल को काम दिया है राज्य ने अपने हुक्म से कि कुमत न पावे पैठने। हम अपने दिल के अंदर उस खिलवत को, उस वाहिदत को, जुगल स्वरूप को प्रेम से एक दूसरे के अंदर देखें। हर ब्रह्म सृष्टि एक दूसरे के अंदर अपने ही स्वरूप को देखे, मूल स्वरूप को देखे। और माया के जो विकार हैं उसको तो जबराइल यूँ ही दूर कर देता है, जो ये काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मत्सर, ईर्ष्या, छल, कपट, निंदा, घृणा, इस तरीके की कुटिलताएँ हमसे दूर हो जाती हैं और हम सब ब्रह्म सृष्टियाँ एक दूसरे के अंदर हर बारह हजार ब्रह्म सृष्टियों का स्वरूप देखें, जुगल स्वरूप को देखें, परम धाम को देखें। ये मेरी एकमात्र आपके चरणों में विनती है, प्रार्थना है कि हर सुंदर साथ को प्रेम की दृष्टि से देखें। अब इसी चौपाई को एक बार दोहरा ले।